नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। मैं आपको अपने वीडियो में दिखा रही हूँ। ये मैंने पहले भी ये दिखाया है आपको ये वीडियो, लेकिन आज मैं इस तरह से गार्डनिंग करने का, इस तरह से पॉट को फिल करने से क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, आज ये मैं आपको पूरा विजुअल दिखाऊंगी। आप खुद देख के समझ जाइएगा कि क्या फ़ायदे हैं और किस तरह से, इस तरह से देखिए मैंने अपना सॉइल मीडिया तैयार किया है, गोबर की खाद और मिट्टी को मिला के फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दोनों को तैयार कर लिया है। और अब मैं अपना पॉट की किस तरह से फिल कर रही हूँ ये भी आपको दिखाती हूँ। उसके बाद भी मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे इस तरह से पॉट फिल करने के आगे का प्रोसेस, इससे क्या फ़ायदे मुझे हुए ये मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए मैंने अपने गार्डन वेस्ट से पॉट को फिल किया है, किचन सॉरी किचन वेस्ट से पॉट के नीचे का पोर्शन पहले फिल किया है, उसके ऊपर से मैंने मिट्टी डाल दिया है। इससे मेरा क्या हुआ, दो काम मेरा पूरा हुआ। ये जो मेरा गार्डन वेस्ट था वो अच्छी तरह से डिकम्पोस्ट होकर किचन वेस्ट खाद बन जाएगा, कंपोस्ट बन जाएगा, किचन वेस्ट से बनने वाला कंपोस्ट बन जाएगा डिकम्पोस्ट होके। इससे पहले मैंने एक ट्रिप इससे लिक्विड खाद निकाला है, उसका भी मैंने वीडियो बनाया था, अपलोड किया था, पोटली खाद करके। मैंने पोटली बनाकर उसके अंदर गुड़ गुड़ डाल के उसका जो लिक्विड था फर्टिलाइज़र उसको पानी में डाल के सोख करके तीन चार दिन तक मैंने लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने पौधों को दिया। उसके बाद उस वेस्ट से जो निकला उससे मैंने का अपने पॉट को फिल किया और उस वेस्ट का उपयोग मैंने उसकी किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाने में मेरा ये नीचे किचन वेस्ट कंपोस्ट बन जाएगा। ऊपर जो मिट्टी का परत डाला है उस पर मैंने देखिए ये चने की भाजी डाली है, इससे चने की भाजी तैयार हो जाएगी, जिससे मैं हार्वेस्ट करके अच्छी harvesting ले लूँगी और मेरा किचन वेस्ट कंपोस्ट भी तैयार हो जाएगा नीचे। उसके बाद के फ़ायदे मैं दिखाती हूँ आपको। आपको देख के आश्चर्य होगा कि कितनी तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं अपने किचन, कैसे गार्डनिंग कर सकते हैं, बहुत ईजिली, बहुत मिनिमम खर्चे में कैसे गार्डनिंग कर सकते हैं। तो अभी आप आगे की वीडियो में देखिए कितना अच्छा मेरा भाजी भी तैयार हो गया। मैंने कितनी तरह से इससे लिक्विड फर्टिलाइज़र भी ले लिया और कंपोस्ट भी ले लिया। मैंने अपनी मिट्टी की गुणवत्ता भी बढ़ा ली, जिससे कि इसमें बहुत ज़्यादा पौष्टिकता और बिल्कुल ही ऑर्गेनिक मेरी harvesting हो गई। तो जो कहते हैं हंड्रेड में मैंने हंड्रेड एंड टेन परसेंट कैसे इससे फ़ायदे लिए हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ इस वीडियो में। तो देखिए मैंने ये भाजी लगा दिया, ये चने को इसमें बो दिया है ऊपर से, अंदर ही अंदर मेरा किचन वेस्ट डिकम्पोज्ड हो रहा है और उससे कंपोस्ट तैयार हो जाएगा, मेरा किचन वेस्ट कंपोस्ट तैयार हो जाएगा। ऊपर से मैंने harvesting ले ली तो उससे मेरे हम खाने के लिए मुझे मिल गया, ऑर्गेनिक फ़ूड वेजिटेबल मिल गया। और ये देखिए, मैंने इसके नीचे एक पॉट लगा के रखा था, जो गमले के नीचे हम प्लेट लगाते हैं, वो लगा दिया था, जिसके अंदर जब हम पानी डालते थे तो डिकम्पोज्ड होके लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार हो गया मेरा। और ये इतना कीमती फर्टिलाइज़र है जिसके आप सोच भी नहीं सकते हैं कितने फ़ायदे हैं। इसे मैं इस तरह से पानी में मिला के अपने पौधों को दे दूँगी। तो ये देखिए, आप जितना आपके पास ये लिक्विड फर्टिलाइज़र हो उसका तीन गुना पानी तैयार करके इसमें, तो इसे कहते हैं आम के आम और गुठलियों के दाम। तो आप भी ऐसी गार्डनिंग कीजिए और अपनी छत को हरी भरी बनाइए और ऑर्गेनिक फ़ूड का इस्तेमाल कीजिए। Thank you.